नमस्कार दोस्तों, Civil Gyaan में आपका स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि जब Cutting और Filling दोनों का केस हो Subgrade में, तब हम लोग वॉल्यूम कैसे कैलकुलेट करते हैं, तब हम उसकी क्वांटिटी कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो हम लोगों को यहाँ पे Filling की भी क्वांटिटी निकालनी है, हम लोगों को यहाँ पे Cutting की भी क्वांटिटी निकालनी है। आप लोग देख ही सकते हैं अपने सामने स्क्रीन पे मैंने एक यहाँ पे ड्राइंग बना रखी है। अब आप अगर इसको देखेंगे तो क्या पता चलता है आपको, थोड़ी सी मैं चीज़ें आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि जो ये लाइन है अपनी बीच वाली जो रेड लाइन दिख रही है, ये हमारी Subgrade की लेवल वाली लाइन है, ठीक है। हमको इस लेवल से Subgrade स्टार्ट करना है जो हमारी मेन Filling होगी। अगर Cutting का केस है तो हम, हम एक मिनिमम लेवल स्पेसिफाई करते हैं कि इतना मिनिमम Subgrade होना ही चाहिए आपका किसी भी section पे, एक जगह पे, ठीक है ना। तो अब अ, इस केस में हम लोग ओनली Cutting और Filling ही देखेंगे। उसके बाद में जो हम लोग मटेरियल फिल करेंगे Subgrade का, उसके लिए मैंने पिछला एक वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देखिए, आपको उससे क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है कि इसका Cutting और Filling निकालना है। अब देखिए ये तो हो गया पूरा Cutting वाला section है ना, आप जैसा कि देख ही पा रहे हैं ये पूरा Cutting वाला section हो गया और ये वाला section हो गया Filling वाला section, ठीक है ना। अब हम लोगों को कॉन्ट्रैक्टर को तो देना पड़ेगा भाई Cutting वाला भी। मान लीजिए कि कोई कॉन्ट्रैक्टर है, किसी ने पेटी कॉन्ट्रैक्टर पे काम लिया है, कोई मतलब किसी ने पेटी कॉन्ट्रैक्ट पे काम लिया है, कोई पेटी कॉन्ट्रैक्टर है, है ना, तो अब उसको आपको Cutting का भी देना पड़ेगा, उसको Filling का भी देना पड़ेगा। तो अगर रेट्स अलग-अलग हैं Cutting की और Filling की तो अलग बात है। वैसे जनरली रेट्स हमेशा एक जैसी रहती है, इसलिए हम लोग Cutting और Filling मतलब पूरा ही जो Subgrade का पूरा काम होने वाला है Subgrade वर्क का, उसका हम लोग एक साथ क्वांटिटी निकालते हैं। तो अब ये हो गया हमारा Cutting का केस, ये हो गया Filling का केस। अब यहाँ पे हम लोग Cutting का और Filling का, क्योंकि हम लोगों ने पिछली बार मेथड देखी थी, वही हम लोगों ने section मेथड हम लोगों ने अलग-अलग सेक्शंस बनाए थे वहाँ पे, और ट्रिप, आ, हम लोगों ने बना के उसको निकाला था, ठीक है। तो अब यहाँ पे वैसे ही करना है हम लोगों को, लेकिन अब इस केस में क्या होगा, अब देखिए यहाँ पे मान लीजिए कि हम लोगों ने अभी अपने केस में तीन-तीन मीटर पे हम लोगों ने लेवल मार्क किए हुए हैं, ठीक है। ये इधर में अपना सेंटर है, ठीक है, ये पूरा 18 मीटर का अपना विड्थ का रोड है और ये सेंटर है यहाँ का, ठीक है। यहाँ से 9 मीटर इधर में हो गया और 9 मीटर इधर में हो गया। अब इसका हम लोगों को पूरा यहाँ पे क्वांटिटी निकालना है।
तो अब हम उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे मान लीजिए हर एक तीन मीटर पे लेवल मार्क किए हुए हैं, यहाँ से तीन मीटर पे एक लेवल हम लोगों ने चेक किया। हम जब भी ये ये काम देखिए पूरा पहले हो जाता है, आप लोगों को पता ही है। सबसे पहले हम लोग प्रोफाइल बनाते हैं पूरे रोड की, वहाँ पे हम लोग लेवल्स मार्क करते हैं। तो हर एक चैनल्स के अलग अलग लेवल्स रहते हैं, ठीक है। ये नहीं भी रहते तो हम लोग साइड पे कितना Cutting Filling हो रहा है उससे कर सकते हैं, लेकिन जनरली ये सेक्शंस बने हुए होते हैं। हम लोगों को बस ऑफिस में बैठ के और ये पूरा कैलकुलेशन करना पड़ता है कि किस तरीके से हम लोग quantity निकाल लेंगे अब हमारे पास में जो अवेलेबल डेटा है उससे काम होने के बाद में, ठीक है ना। तो मान लीजिए कि यहाँ से एक लेवल ये दिया हुआ है, फिर अगला लेवल यहाँ पे ये दिया हुआ है सर्वे में, और अगला लेवल इधर में ये दिया हुआ है। ये एक सिंगल section के लिए है ओनली। मान लीजिए कि हमारे कुछ सेक्शंस डिवाइड होते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि ये चैनेज, किसी चैनेज का पर्टिकुलर चैनेज का यहाँ पे section है, मान लीजिए एक्स वाई जेड जो भी, मतलब मान लीजिए कि ये हंड्रेड मीटर वाले section का यहाँ पे आपका एक section आ रहा है, ठीक है। और उसी तरीके से एक सौ दस एम एम का भी section अलग होगा, ठीक है, एक सौ दस मीटर का भी section अलग होगा, एक सौ बीस मीटर का भी अलग होगा, ठीक है, एक सौ तीस मीटर पे अलग होगा। तो अलग अलग ये सेक्शंस पूरे बनते हैं और अलग अलग सेक्शंस की हम लोगों को quantity अलग तरीके से निकालनी पड़ती है, क्योंकि हर एक जगह पे लेवल वेरी होता है। अब मान लीजिए कि इस तरीका इस तरीके का कोई केस है, आपको Cutting और Filling करनी है, है ना, तो आप इसका quantity कैसे निकालेंगे। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा कि इसको ट्रेपेजोइड्स में डिवाइड करना पड़ेगा, अलग अलग सेक्शंस आपको बनाने पड़ेंगे। ये है ही मेथड का नाम ही ट्रेपेजोइडल section मेथड है। तो यहाँ पे हम लोगों को अलग अलग सेक्शंस बनाने पड़ेंगे। जैसे कि मैंने एक section ये बनाया, ठीक है, एक section पूरा ये हो गया, फिर एक section यहाँ पे ये हो गया, फिर अगला section यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो अपना तीन मीटर अगला वाला है वो इसके नीचे आ गया, ठीक है ना। तो हम लोग अब यहाँ पे क्या है, ट्रेंगल्स बनेंगे। एक triangle ये ऊपर वाला अलग से बन गया और एक नीचे वाला triangle ये अलग से बन गया, है ना। ये यहाँ पे एक triangle अलग बन गया और ये अलग बन गया, ठीक है। इस यहाँ पे इसको हम लोग कैसे निकालेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगा अभी। तो अब यहाँ पे एक section ये बन गया, फिर इससे अगला वाला कहाँ पे बनेगा, इधर में, है ना, और सबसे लास्ट वाला ये बन गया। तो अब इन अलग अलग हम लोगों को ट्रेपेजोइड्स के एरिया निकालने पड़ेंगे। अब यहाँ पे ये जगह उबड़ खाबड़ भी हो सकती है, है ना, लेकिन हम इसको पूरा स्ट्रेट कंसिडर करके चलेंगे क्योंकि उतनी एरर हम लोगों को लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। हम लोग एक अजम्पशन करते हैं कि ये पूरी लाइन जो है वो स्ट्रेट है, है ना, उस तरीके से हम लोग एक अजम्पशन करते हैं, है ना। तो अब यहाँ पे क्या होता है, अब हम लोग अलग अलग सेक्शंस के एरिया निकालते हैं। मान लीजिए कि पहले हम लोगों ने इसका एरिया निकाला, है ना, फिर इसका एरिया निकाला, फिर इसका एरिया निकाला, इन सबको नाम दे देते हैं। मान लीजिए कि ये section नंबर वन है, है ना, ये टू है, ये थ्री है, उसके बाद ये फोर हो गया और ये वाला जो है वो फाइव हो गया, ये सिक्स हो गया और ये सेवन हो गया। इस तरीके से हम अलग अलग सेक्शंस के अलग अलग एरियाज निकालेंगे। अब इसको निकालने के लिए formula क्या होता है, तो यहाँ पे formula क्या होता है, यहाँ पे हम लोग एवरेज हाइट निकालते हैं कि यहाँ की हाइट क्या हो गई और यहाँ की क्या हाइट हो गई, उसकी एक एवरेज हाइट क्या हो गई, वो मल्टीप्लाइड बाय जो अपना section कितने मीटर का है वो। अब मान लीजिए कि यहाँ पे कितना है 487.860 और ये अपना कितना है 485.900 का हम लोगों को लेवल बनाना है, है ना। यहाँ तक हम लोगों को Cutting करनी है और हम लोगों को ये एक लेवल बनाना है यहाँ पे। तो ये मान लीजिए कि यहाँ पे 485.900 यहाँ का लेवल है, तो इसका डिफरेंस क्या निकलेगा, हम पहले इसका डिफरेंस निकालेंगे। तो चलिए निकालते हैं डिफरेंस। तो पहले वाले का आता है 1.960, ये लिख लिया अपन ने, है ना। उसके बाद अगले वाले का निकालते हैं, ये आता है 1.670। उसके बाद में इससे नेक्स्ट वाला 0.380, ठीक है। फिर यहाँ की हाइट क्या आ गई वो भी निकाल लेते हैं, ये आएगी 0.2, ठीक है। और ये भी कितनी आएगी, ये भी 0.2 ही आएगी। उसके बाद में नेक्स्ट 0.73 और सबसे लास्ट में 0.4। तो यहाँ की हाइट 0.4 आ गई, ठीक है। अब हमारे पास में हम लोगों ने सारे डिफरेंस निकाल लिए। अब उसके बाद में क्या हमको इनका एरिया निकालना है, तो सबसे पहले हम लोग एरिया ऑफ वन निकाल लेते हैं कि एक का एरिया कितना आ रहा है, ठीक है ना। अभी हम लोग ये एक section के लिए निकाल रहे हैं, है ना। जब और अलग अलग सेक्शंस होंगे तो सबके हम लोगों को अलग अलग ये पूरे एरिया वाइज हम लोग को निकालना पड़ेगा। फिर उसके बाद में हम लोग उसका मीन निकालेंगे और जब हम लोग लेंथ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोगों को एक एवरेज quantity निकल के आएगी, है ना। तो अभी वो बात की मेथड है, उसके लिए आप लोग पिछला वाला वीडियो देख सकते हैं किस तरीके से हम लोग निकालते हैं Mean Area Method का यूज़ करके। तो पहले वाला का निकालेंगे तो यहाँ पे कितने हमारे पास में दोनों को एवरेज निकालते हैं 1.960 और 1.670 दोनों का एवरेज निकालते हैं। तो इसका एवरेज आता है 1.815, है ना। तो 1.815 को फिर 3 से मल्टीप्लाई करते हैं तो इसका एरिया निकल के आता है 5.445, ठीक है, 5.445, ठीक है। सेम वैसे ही हम लोग हर एक के लिए निकाल लेंगे, ठीक है। दो के लिए, तीन के लिए और तीन के लिए निकाल लेते हैं। उसके बाद में हम लोग छः के लिए निकाल लेते हैं और सात के लिए निकाल लेते हैं पहले, ठीक है। इन सबका निकालने के बाद में फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
ठीक है, अब इन सब के हम लोगों ने निकाल लिए। अब किसका बचा, फोर का और फाइव का बचा, ठीक है ना। तो अब इसका कैसे निकाले, अब हम लोगों को ये इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना पड़ेगा पहले कि कितनी डिस्टेंस पे यहाँ पे ये लाइन इंटरसेक्ट हो रही है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उसके लिए सिमिलर एंगल triangle की प्रॉपर्टी लगाएंगे। मान लीजिए हमारे पास में ये हाइट क्या है और ये हाइट क्या है, ठीक है, उस हिसाब से हम लोग प्रॉपर्टी लगाते हैं। अब इसका formula क्या होगा, देखिए मान लीजिए सबसे पहले कि हमारे पास में पूरी लेंथ है एक्स करके, है ना, ये पूरी लेंथ है। उसके बाद में हमारे पास में दो section है, इसको मान लीजिए हम लोग एक्स वन मान लेते हैं और इसको हम लोग एक्स टू मान लेते हैं, ठीक है। तो जब हम लोग एक्स वन निकालेंगे तो एक्स टू हम लोग इजीली निकाल सकते हैं। हम लोग एक्स में से एक्स वन को माइनस करेंगे तो एक्स टू निकल जाएगा। अब इस केस में तो देखिए इजीली निकल जाएगा, यहाँ पे ये बराबर आ जाएगा, इक्वल 1.5 1.5 आ जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको निकाल के बताता हूँ कि कैसे आएगा। अब इसके लिए formula क्या होता है, तो इसके लिए formula आता है, मान लीजिए आपको एक्स वन निकालना है, आप लोगों को एक्स टू नहीं निकालना है, आप लोग एक्स वन निकालना चाहते हैं, तो उसके लिए formula क्या होगा, ठीक है। तो एक्स वन निकालने के लिए formula होगा एक्स मल्टीप्लाइड बाय, ये मान लीजिए एच वन है, ये अपनी हाइट जो है वो एच वन है और ये इधर वाली जो है वो एच टू है, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, H one divided by H one plus H two, ये इसका formula होता है, है ना। तो इस formula का यूज करके हम लोग अब एक्स वन निकालेंगे। तो अब एक्स वन क्या आएगा यहाँ पे, अब यहाँ पे सारी वैल्यूज पुट करते हैं। एक्स की वैल्यू क्या है थ्री, है ना, और एच वन की वैल्यू कितनी है यहाँ पे जीरो पॉइंट टू। उसके बाद में ये वाली वैल्यू कितनी है 0.2 एच वन और एच टू भी अपनी 0.2 है ना, ये यहाँ पे निकाल रखी है। तो 0.2 प्लस 0.2, तो इसको हम सोल्व करेंगे तो कितना बनता है 3 into zero point two divided by zero point four, मतलब ये बनता है वन बाई टू। तो ये हो जाएगी अपनी एक्स वन की हाइट 1.5। तो जब एक्स वन की हाइट 1.5 हो जाएगी तो हम लोग एक्स टू की हाइट कितनी हो जाएगी निकालेंगे तो थ्री माइनस वन पॉइंट फाइव, मतलब ये भी 1.5 हो जाएगी और ये भी 1.5 हो जाएगी। अब इस केस में तो ये हो गई। अब मान लीजिए कि यहाँ पे 0.1 आता और इधर में 0.2 आता, तब आप 3 मीटर का निकालते तो आप लोग इस formula में अप्लाई करते तो एक्स वन की वैल्यू अलग निकलती है ना। उस हिसाब से आप लोग निकाल के और कैलकुलेट करते, फिर एक्स वन जो भी आता उसमें से आप लोग थ्री, उसको आप लोग थ्री में से माइनस कर देते तो एक्स टू निकल आता, ठीक है। तो अभी हम लोग अपने ही केस को लेके और सोल्व करते हैं। तो अब मान लीजिए हम लोगों को फोर्थ वाले section की हम लोग को quantity निकालनी, तो हम लोग कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए हम लोग triangle का एरिया लगाएंगे, है ना। तो triangle का एरिया हमारा जो क्या होता है, half of base into height, है ना। तो यहाँ पे बेस कितना हो गया 1.5 मीटर का, 1.5 मीटर का यहाँ पे बेस हो गया अपना, और हाइट, हाइट कितनी हो गई 0.2। तो इससे एरिया कितना निकलेगा, तो ये निकलेगा 0.15, है ना। तो ये 0.15 निकल गया। अब सिमिलरली पांचवें वाले section का भी कितना निकलेगा, इतना ही, क्योंकि उसमें भी 1.5 है और हाइट भी अपनी 0.2 है। तो इसका भी मैं डायरेक्टली लिख लेता हूँ कि 0.15 अब मिलता है इसका एरिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम सबको जोड़ेंगे, 1 प्लस 2 प्लस 3 सारे section के एरिया को जोड़ेंगे तो क्या आंसर निकल के आता है, अपना टोटल एरिया क्या निकल के आता है, वो हमारा इस section का एरिया हो जाएगा, है ना। जब इस section का एरिया निकल जाएगा फिर हम उसके बाद में अगले वाले section का निकालेंगे उसी तरीके से। तो इसका हम लोग सब सम अप कर लेते हैं। तो ये टो-, टोटल आता है 12.78 स्क्वायर मीटर, है ना। तो ये 12.78 स्क्वायर मीटर, स्क्वायर मीटर ये इसका आ गया। अब ये तो हो गया एक section का, ये तो मान लीजिए कि अपना चेनेज नंबर 100 पे था, है ना। मतलब जो भी फोर्स मान लीजिए कि कोई अपना, अ, ऐसा चेनेज है कि 201 प्लस 100 है ना, और फिर 201 प्लस 110, इस तरीके से चारे, अ, सारे चेनेज 10-10 मीटर पे वेरी कर रहे हैं। अब मान लीजिए कि 110 मीटर पे कोई अलग डेटा अपने पास में अवेलेबल है, उसके लिए हम लोग कैसे निकालेंगे, उसके लिए भी हम लोग सेम मेथड अडॉप्ट करेंगे। पूरी जितने भी लेवल्स हैं वो यहाँ पे मार्क करेंगे section वाइज, और फिर हम लोग अलग-अलग तरीके से उसको निकालेंगे। अब यह कितनी लेंदी प्रोसेस हो जाती है। अब एक एक section का एरिया तो हम लोग निकालने बैठेंगे नहीं ना, तो इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, कंप्यूटर का यूज़ करते हैं। कंप्यूटर की यूज़ से हम लोग ये पूरा काम इजी कर लेते हैं, ठीक है ना। तो ये, यस, ये सारी चीज़ें हम लोग एक्सेल में अप्लाई करते हैं, और एक्सेल में अप्लाई करने के बाद में हम लोग ये सारी चीज़ें जल्दी फटाफट फटाफट निकाल लेते हैं। ये चुटकियों का काम हो जाता है, ऐसे तो हम लोगों को बहुत टाइम लग जाएगा, लेकिन ये फिर भी एक बेसिक है। ये बेसिक्स हैं कि आप किस तरीके से निकालते हैं। अब इसको ख़त्म करके जब आप लोग अब पूरा इसका शीट बनाएंगे तो पूरा इजीली एक्सेल शीट में बन जाता है, है ना। तो अब ये हम लोग अब अगले वीडियो में एक्सेल शीट प्रिपेयर करेंगे और उसमें हम लोग देखेंगे कि ये सारी चीज़ें कैसे हम लोग फटाफट निकाल सकते हैं एक्सेल शीट का यूज़ करके, ठीक है। एक्सेल चलाना आपको आता ही होगा, नहीं आता होगा तो आप लोग धीरे-धीरे सीख जाओगे, जैसे जैसे मैं करूंगा उस हिसाब से आप लोग सीख जाओगे। तो इसके लिए पूरा हमारे पास में एक डेटा शीट होना चाहिए, हमारे पास में लेवल शीट होना चाहिए, मतलब एक प्रोफाइल शीट होना चाहिए हमारे पास में, जिसमें हम लोगों को पूरा डेटा दिया हुआ रहता है कि इस चैनल पे, पर्टिकुलर चैनल पे ये सारा डेटा इतने ऑफसेट पे ये सारा डेटा दिया हुआ है। तो इस तरीके से ये पूरी, अ, डिटेल्स हम लोग निकाल के और हर एक section का एरिया निकाल के उन सेक्शंस का मीन निकाल के हम लोग एक quantity निकालते हैं। मान लीजिए इस किसी कॉन्ट्रैक्टर ने 100 मीटर में काम किया तो हम लोग ऐसे 10 सेक्शंस निकालेंगे, सॉरी 10 नहीं 11 सेक्शंस बनेंगे, अ, 100 मीटर में 11 सेक्शंस बनेंगे, क्योंकि दो फेसेस सबसे लास्ट में रहते हैं और बीच के 9 सेक्शंस रहते हैं। तो उन सबको हम लोग डिवाइड करके वहाँ पे फिर, अ, 10 से जब हम लोग डिवाइड करेंगे सॉरी 11 से जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो एक एवरेज एरिया निकलेगा। उस एरिया को फिर हम लोग लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पूरी क्वांटिटी निकल के आ जाएगी। तो ये इस तरीके से पूरा हम लोग हर एक section का एरिया निकालते हैं। तो ये पूरा इस तरीके से होता है। अगर आपको थोड़ा सा ही निकालना है, ज़्यादा नहीं निकालना, तो इस तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं बैठ के मैनुअली। तो इस तरीके से पूरा कैलकुलेशन होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा वीडियो। समझ में आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना ना भूलें और देखते रहिए Civil Gyaan.